हिंदू धर्म में तुलसी का काफी महत्व है। मान्यता है कि तुलसी का पौधा जिस घर में होता है वहीं पर सकारात्मक उर्जा का प्रवाह अधिक होता है और नकारात्मक उर्जा समाप्त हो जाती है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी में मालक्ष्मी के साथ भगवान विश्नु का वास होता है वहीं तुलसी की जड़ों में भगवान शालिग्राम का वास होता है इस कारण नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजा करने से सभी कामनाय पूरी हो जाती है इसके साथ ही घर में रहने वाले सदस्यों की तरक्की होती है इस तरह जलाएं दीपक, शाम को नियमित रूप से तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक जलाएं आप चाहे तो दीपक में थोड़ी सी हल्दी डाल लें इससे पैसों की तंगी से छुटकारा मिलेगा जलाएं आटे का दीपक, तुलसी के पौधे के नीचे आटा से दीपक बना कर जलाएं अगले दिन इस दीपक को गाए को खिला दें शास्त्रों के अनुसार आटे के दीपक को सबसे ज़्यादा शुब और पवित्र माना जाता है आटे का दीपक तुलसी के नीचे जलाने से मा लक्ष्मी के साथ मा अन्नपूर्ना का आशिरवाद मिलता है इससे शुब फलों की प्राप्ती होगी और आर्थिक स्थिती मजबूत होगी दीपक के नीचे रखें अक्षत तुलसी में दीपक लगाने से पहले थोड़ा सा अक्षत जरूर डाले इसके बाद ही घी का दीपक जलाएं क्योंकि मा लक्ष्मी अक्षत का आसन भी ग्रहन करती है इसलिए आसन लगाना जरूरी है अक्षत को बहुत ही शुध माना जाता है इसलिए इसका आसन लगाने से दरिद्रता दूर भागती है और मा लक्ष्मी प्रसन होती है शाम के समय नियमित रूप से तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक जलाना चाहिए इस दीपक में थोड़ी सी हल्दी डालना एक अच्चूक उपय है माना जाता है कि इस उपाय से आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है